खबर मुरादाबाद से है। कानपुर हिंसा को लेकर सपाइयों ने कलेक्टर पर किया प्रदर्शन। समाजवादी पार्टी ने महानगर अध्यक्ष के नेतृत्व में पैगंबर-ए-इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा पर आपत्तिजनक टिप्पणी का मामला अब तूल पकड़ने लगा है। समाजवादी पार्टी ने कानपुर हिंसा में एक पक्षीय कार्रवाई के विरोध में कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन करते हुए गिरफ्तारी दी है। कि निर्णय सपा को गिरफ्तार कर आंदोलन की रणनीति में चूक के कारण पुलिस ने कलेक्टर गेट से सपा के कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर कर मुशायरा ग्राउंड में ले गए और रिहा कर दिया। चंद लम्हों की गिरफ्तारी और रिहाई शहर में चर्चा का विषय बनी हुई है। सपा के कार्यकर्ता ने बड़े मुद्दे पर छोटी राजनीति की है। खास बात यह रही, सपा के आंदोलन में कोई जनप्रतिनिधि भी शामिल नहीं हुआ। दरअसल महानगर समाजवादी पार्टी ने कानपुर में हुए बवाल के बाद एक पक्षीय कार्रवाई के खिलाफ कलेक्टर पर प्रदर्शन किया। प्रतीकात्मक तौर पर गिरफ्तारी के बीच सपा ने मुख्य न्यायाधीश को जिलाधिकारी के माध्यम से ज्ञापन प्रेषित किया। उन्होंने कहा कि प्रदर्शन सरकार के दबाव में पुलिस प्रशासन द्वारा एक पक्षीय कार्रवाई पर रोक लगाकर निष्पक्ष कार्रवाई की जानी चाहिए। उन्होंने सेवानिवृत्त न्यायाधीश के नेतृत्व में एस I T का गठन कर हिंसा की निष्पक्ष। सपा के कार्यकर्ताओं ने कहा कि शासन ने जिलाधिकारी का स्थानांतरण कर दिया है, जबकि एक तरफा कार्रवाई कर रहा है। पुलिस अधिकारी अभी तैनात है। उन्होंने कहा कि कानपुर हिंसा में कार्रवाई से शासन व प्रशासन की निष्पक्षता पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इससे पहले सपाइयों ने सरकार विरोधी नारेबाजी करते हुए कलेक्टर गेट पर प्रदर्शन किया। कलेक्ट्रेट में मौजूद पुलिस अधिकारियों ने सपाइयों को पुलिस वाहन में बैठाकर कलेक्टर के अंदर मुशायरा ग्राउंड ले जाकर रिहा कर दिया।
न्यायाधीश महोदय, सर्वोच्च न्यायालय को हमने जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से ज्ञापन भेजा है, जिसमें कानपुर में जो घटना घटी है उसको लेकर पुलिस प्रशासन द्वारा जो एक पक्षीय कार्रवाई की जा रही है, भेदभावपूर्ण कार्रवाई की जा रही है। हमारी मांग है कि जो भी कार्रवाई हो वो निष्पक्ष हो, न्यायोचित हो। और दूसरा, जब वहाँ का माहौल ख़राब है उस बीच जिला अधिकारी का ट्रांसफ़र किया जाना ये संदिग्ध है, जो सरकार की नीयत को दर्शाता है। हमने मांग की है इस बात की भी जांच होनी चाहिए कि जिलाधिकारी का जो ट्रांसफ़र है वो किस दबाव में किया गया। तो हमारी ये तीन मुख्य मांगें हैं। ये हम सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश से मांग की है हमने कि इस पर एस I T committee बनाकर जांच कराई जाए।
क्या कार्यक्रम रहा आज? गिरफ्तारी भी हुई?
हाँ, इसके बाद हमने सभी समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने गिरफ्तारी दी है। मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात कहना चाहता हूँ, ये सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जिसने हाथरस में बच्ची के साथ क्या किया, किसानों के साथ क्या किया, किसानों ने जब धरना लगाया उसके ऊपर इन्होंने जीप चढ़ा दी और कई किसान शहीद हुए। ये जब ऐसे कृत्य वाली सरकार के चाहने वाले इस दुनिया में इतने हैं कि इसकी सरकार दोबारा बनवा दी, तो जो जिनके लिए सारी घटना घटी है कानपुर वाली, जो नबियों के नबी थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका किरदार ये था कि अगर एक कोई औरत उनके ऊपर कूड़ा डालती थी, एक दिन कूड़ा नहीं डाला तो उसका खैरियत लेने पहुंच गए, तो उस शख्सियत के चाहने वाले कितने होंगे। मैं योगी जी से कहना चाहता हूँ कि आपकी जेलें कम पड़ जाएंगी, उनके चाहने वाले कम नहीं पड़ेंगे, जेलें भर देंगे हम लोग।
आज कितने लोगों की गिरफ्तारी?
आज हमने चार सौ लोगों ने गिरफ्तारी दी थी, जो इसी विरोध में थी कि जो वहाँ जो कार्रवाई हो रही है पक्षपातपूर्ण वो बंद की जाए। और नुपुर शर्मा ने जो बयान दिया था, उस बयान के कारण लगभग अस्सी लाख लोग जो गल्फ कंट्री में हिंदू भाई हैं हमारे, वो नौकरी करते हैं, उस बयान के कारण उन लोगों के आगे नौकरियों का संकट बना हुआ है। वहाँ के लोग जो हैं उन्हें अच्छी नज़र से नहीं देख रहे। मैं अपने उलेमाओं से अपील करूँगा कि वो गल्फ कंट्रियों में संपर्क साध कर उनसे मांग करें कि उन लोगों की कोई उसमें गलती नहीं है, जो भी गलती है नुपुर शर्मा की है। नुपुर शर्मा से सुरक्षा वापस ली जाए और उनकी जो सुरक्षित जगह है वो जेल है, सरकार उन्हें जल्द से जल्द जेल भेजे ताकि वो वहाँ सुरक्षित रहें।
मुरादाबाद से रेहान अंसारी की रिपोर्ट, News hub bharat.